नमस्ते सभी को। आज का जो परफॉर्मेंस था वो बहुत ही बहुत ही सुंदर था। आइए हम बाइबल को खोलते हैं। हम प्रेरितों की किताब को खोलेंगे। और हम प्रेरितों के नौ अध्याय को खोलेंगे। अगर आपको मिल गया तो मैं एक से आगे पढ़ूँगा। प्रेरितों के नौ अध्याय का एक वचन। शाऊल जो अब तक प्रभु के चेलों को धमकाने और घात करने की धुन में था, महायाजक के पास गया। और उससे दमिश्क के आराधनालय के नाम पर इस अभिप्राय की चिट्ठियाँ मांगी कि क्या पुरुष क्या स्त्री जिन्हें वह इस पंथ पर पाए उन्हें बांधकर यरूशलेम ले, ले आए। परंतु चलते चलते जब वह दमिश्क के निकट पहुँचा तो एकाएक आकाश से उसके चारों ओर ज्योति चमकी। और वह भूमि पर गिर पड़ा और यह शब्द सुना, हे शाऊल, हे शाऊल, तू मुझे क्यों सताता है? उसने पूछा, हे प्रभु, तू कौन है? उसने कहा, मैं यीशु हूँ जिसे तू सताता है। परंतु अब उठकर नगर में जा और जो तुझे करना है वह तु, तुझसे कहा जाएगा। जो मनुष्य उसके साथ थे वे अवाक रह गए, क्योंकि शब्द तो सुन, सुनते थे परंतु किसी को देखते न थे। तब शाऊल भूमि पर से उठा, परंतु अब आँखें खोली तो उसे कुछ दिखाई न दिया और वे उसका हाथ पकड़ के दमिश्क में ले गए। वह तीन दिन तक न देख सका और न खाया और न पिया। दमिश्क में हनन्याह नामक एक चेला था, उससे प्रभु ने दर्शन में कहा, हे अनन्या। उसे उसने कहा, हाँ प्रभु।
तब प्रभु ने कहा, उठकर उस गली में जा जो सीधी कहलाती है, और यहूदा के घर में शाऊल नामक एक तरसुसवासी को पूछ, क्योंकि देख वह प्रार्थना कर रहा है। और उसने हनन्याह नामक एक पुरुष को भीतर आते और अपने ऊपर हाथ रखते देखा, ताकि फिर से दृष्टि पाए। हनन्याह ने उत्तर दिया, हे प्रभु, मैं मैंने इस मनुष्य के विषय में बहुतों से सुना है कि इसने यरूशलेम में तेरे पवित्र लोगों के साथ बड़ी बड़ी बुराइयाँ की हैं। और यहाँ भी इसको प्रधान याजकों की ओर से अधिकार मिला है कि जो लोग तेरा नाम लेते हैं उन सबको मान बाँध ले। परंतु प्रभु ने उससे कहा, तू चला जा, क्योंकि वह तो अन्य जातियों और राजाओं और इज़राइलियों के सामने मेरा नाम प्रकट करने के लिए मेरा चुना हुआ पात्र है। और मैं उसे बताऊँगा कि मेरे नाम के लिए उसे कैसा कैसा दुख उठाना पड़ेगा। तब हनन्याह उठकर उस घर में गया और उस पर अपना हाथ रखकर कहा, हे भाई शाऊल, प्रभु अर्थात यीशु, जो उस रास्ते में जिससे तू आया तुझे दिखाई दिया था, उसी ने मुझे भेजा है कि तू फिर दृष्टि पाए और पवित्र आत्मा से परिपूर्ण हो जाए। और तुरंत उसकी आँखों से छिलके से गिरे और वह देखने लगा और उठकर बपतिस्मा लिया। फिर भोजन करके बल पाया। वह कई दिन उन चेलों के साथ रहा जो।
बताया गया है। ये चुना गया था जब मैं मेरी माँ के पेट में था।
다시 말하면
अगर दूसरे शब्दों में परमेश्वर के सामने में था और जब शैतान को इस बारे में पता चला और उसी समय पर जो शाऊल है वो शैतान के शैतान के द्वारा चलाया गया और उसने उसने सभी मसीही लोगों को बहुत ही ताड़ना दी। उसने सुना कि दमिश्क में बहुत सारे यहूदी लोग हैं तो वो दमिश्क में गया। शाऊल शाऊल क्रिश्चियंस लोगों को ताड़ना देना चाहता था और उन्हें जेल में डालना चाहता था। पर दमिश्क में जाते हुए वो यीशु मसीह से मिला और एक ऐसी चमक हुई और वो देख वो देख नहीं पाया और वो गिर गया। और यीशु मसीह ने उससे कहा कि हे हे शाऊल, तू क्यों मुझे सताता है? शाऊल ने उस वक्त कहा, तू कौन है? और उस समय यीशु ने कहा कि मैं यीशु हूँ जिसे तू सताता है। जब हम यीशु मसीह के इतिहास के बारे में देखते हैं तो ये बहुत ही अद्भुत है। ये साठ साल है जब तक मैंने, जब से मैंने उद्धार को पाया है। हालाँकि मैं चर्च जाता था पहले, पर मैंने अंधकार भरा जीवन जिया। मैं इतना भूखा था कि मैंने बहुत सारे झूठ बोले और मैंने चोरियाँ भी की। पर मैंने कभी सोचा नहीं था कि मैंने इतने सारे पाप किए। मुझे नर्क में नहीं जाना था और मुझे पता नहीं था कि अब मैं क्या करूँ। जब मैंने बाइबल को पढ़ा,
사실에 대한 마음이
जो सच्चाई है कि यीशु मसीह ने मेरे पापों को धोया है, वो मेरे मन में प्रवेश किया। जितना पॉल परमेश्वर से मिला है उतना मैं नहीं मिल पाया। पर जब मैंने बाइबल को पढ़ा तो अद्भुत रीति से मेरे पाप धोए गए और ये बहुत ही अद्भुत था। हाँ, मेरे पाप धोए गए हैं। जब मैं प्रेस्बिटेरियन चर्च में जाकर ये कहने लगा, हर शनिवार को हमारा कॉयर प्रैक्टिस होता है। प्रैक्टिस होने के बाद प्रैक्टिस होने के बाद हमें पॉप सॉन्ग भी गाने होते हैं। सभी लोगों को गाना था पर मैं बाहर आ गया और मैंने लोगों से कहा हमें पापों की क्षमा पाना चाहिए। सभी लोग बहुत ही आश्चर्यचकित हुए। शुरुआत में वो मुझे इस तरीके से देख रहे थे कि मैं पागल हो गया हूँ, पर मैंने उनसे कहा कि हाँ, हमें पापों की क्षमा पाना है। और उस वक्त हर एक युवा ने कहा कि हाँ, मैं भी, मैं भी, क्या मुझे क्या करना होगा। अगर मैं उस वक्त उसे बता पाता तो ये कितना अच्छा होता, पर मैं बता नहीं पाया। मुझे पता था कि पापों की क्षमा हम ऐसे पा सकते हैं, पर मुझे उसे बताने नहीं आता था। एक महीने बाद तो उस, उस वक्त हमारे चर्च में जो भी एल्डर डिकन लोग थे वो वो कह रहे थे कि हाँ वो पापी हैं। मैं एक ऐसा व्यक्ति था जिस जो आत्मिक जीवन नहीं जी पाता था अच्छे से, पर मैं कह रहा था कि मैंने पापों की क्षमा पाई है। एक दिन एक दिन पास, पास्टर ने कहा मुझे कि तुम इस तरीके से बोलते हो इसलिए तुम्हें होली कम्युनियन नहीं दिया जाएगा। तो मैं लोगों से कह रहा था कि अगर मैं एक अच्छा व्यक्ति होता तो मेरा पास्टर इस तरीके से नहीं करता।
पर जो एल्डर्स लोग थे वो कह रहे थे कि वो पापी है, पर जब मैंने कहा कि मैंने पापों की क्षमा पाई है, ये एक ये एक समस्या हो गई। पर मैं सटीक रीति से बता नहीं पाया कि किस तरीके से पापों की क्षमा पाया जाता है। उस समय मुझसे कहा गया कि अगर तुमने अनुग्रह को पाया तो तुमने नम्र होना चाहिए। तुम किस तरीके से कह सकते हो कि तुम पवित्र हो? जैसे जैसे समय गया उस समय ऐसे कई सारे लोग थे जिन्होंने उद्धार पाना शुरू किया और उस प्रकार से मैं मिशनरी स्कूल ज्वाइन कर पाया। तो शुरुआत में जो मिशनरीज थे वो इंग्लिश में बात कर रहे थे, तो मैं इंग्लिश सीखना चाहता था। तो एक दिन मैंने मेरे मन में डिसाइड किया, ठीक है हम इंग्लिश को नहीं सुनेंगे पर हम अब दुनिया को सुनेंगे। तो शुरुआत में छः मिशनरीज लोगों ने उन्होंने मिशनरी स्कूल शुरू किया और वो लोग उन लोगों ने पापों की क्षमा पाया था। जब वो कोरिया में आए तो उन्होंने सुना था कि सारे कोरियन पीपल, कोरियन लोग बहुत ही अच्छे हैं, वो लोग सुबह सुबह उठकर सुसमाचार को सुनते हैं। कोरिया में नॉर्मन ग्रम करके एक बहुत ही मशहूर मिशनरी थे। जो नॉर्मन ग्रम है।
और उस समय देखो
And as the people they were hearing the word of Norman Graham, they were sleeping.
जिस प्रकार से नॉर्मन ग्राम जब प्रचार कर रहे थे तो लोग सो रहे थे, उन्हें समझ में नहीं आ रहा था।
Third day, he had a conversation with the translator.
तीसरे दिन उसने जो ट्रांसलेटर है उससे बात किया।
And to the translator, he asked, How did you translate?
उसने ट्रांसलेटर को पूछा, तुमने कैसे ट्रांसलेट किया?
Translated as you said.
तो उस समय ट्रांसलेटर ने कहा कि जैसे तुमने कहा। पर उस वक्त उस वचन को सुनकर सभी लोग सो रहे थे।
Case among you, please raise your hand if you receive forgiveness of your sins, being righteous.
तो उस समय उस समय अगले दिन उसने कहा कि अगर जिस किसी ने भी पापों की क्षमा पाई है वो अपना हाथ उठाए।
And they heard that there were big spiritual movement in Korea, but there were nobody who raised their hand.
उन्होंने सुना सुना था कई सारे आत्मिक आत्मिक लोग हैं यहाँ पर, किसी ने भी अपने हाथों को नहीं उठाया। कुछ लोग अपने हाथों को उठाना भी चाहते थे पर उन्होंने अपने हाथों को नहीं उठाया।
The president of the WEC mission, he saw that and he was so surprised.
और उस समय जो वेक मिशन का प्रेसिडेंट था वो यह सब ये सब देखकर वो बहुत ही आश्चर्यचकित हुआ और वो वापस इंग्लैंड गया।
There were one brother who wanted to go as a missionary.
और वहाँ पे एक भाई था जो मिशनरी होकर जाना चाहता था।
And he wanted to go to some other country, but he couldn't go because he couldn't get the visa.
उसे कोई और देश में जाना था पर वो नहीं जा सके क्योंकि उनके पास वीज़ा नहीं था।
And Norman Graham, he was in a big conference in England, and that brother came and he gave a testimony.
उस समय जो नोमन ग्राम है वो।
उस समय जो में बता सके सच्चे सुसमाचार, पर जो मिशनरीज में से थे वो ऐसे चुने हुए लोग थे जिन्होंने सुसमाचार को सुनकर उद्धार पाया था।
That's why he sent a missionary Case Graff to Korea. And that's how we could meet the missionaries and got saved.
और उस वक्त उस वक्त हम इस इस प्रकार से जो मिशनरीज थे हम उससे मिले। तो एक दिन एक मिशनरी आया।
And when I was in middle school, he came to my school and he taught English.
जब मैं मेरे मिडिल स्कूल में था उस समय वो वो मिशनरी हमारे स्कूल में आके हमें इंग्लिश पढ़ा रहे थे।
Close to him.
उस समय मैं उनसे बहुत ही ज़्यादा क्लोज हो गया।
And he was making flyers to witness, and I helped him.
वो कुछ पैम्पलेट्स बना रहे थे तो मैं उन्हें मदद कर रहा था।
Said, to argue. Is it okay if us follow you? For the first time in my life, he asked me this question. He asked me, did you receive
उन्होंने मुझे पूछा, क्या तुमने तुम्हारे पापों की क्षमा पाई है?
If you didn't receive forgiveness of your sin, how can you make other people to receive?
उस समय मुझे कहा गया कि अगर तुमने खुद पापों की क्षमा नहीं पाई है तो तुम दूसरों को किस तरीके से चला सकते हो? और उस वक्त उसने मुझे इस प्रकार से कहा,
Later, through the grace of God, I realized that my sin was washed.
कुछ महीनों बाद परमेश्वर के अनुग्रह के द्वारा मैं मुझे रियलाइज़ हुआ कि
I was ostracized in the church.
Music
To the missionary school.
Yes, even though I read the Bible, I was not person who knew a lot about the Bible.
हालाँकि मैं ऐसा व्यक्ति हूँ जो बाइबल पढ़ने के बाद भी मुझे बाइबल के बारे में गहराई से नहीं पता था।
After finishing my missionary school, I was really passionate and I really wanted to preach this gospel.
पर बाइबल पढ़ने के बाद, सुसमाचार पाने के बाद,
I stayed there. I stayed in Changpali. And at that time, there were so many difficulties in my life.
उस समय जब मैं चांगपाली में गया तो मेरे जीवन में कई सारे ऐसे कठिनाइयाँ थी।
After I got discharged from army, I was really strengthened, and I went to Kimcheon and preached gospel.
मैं मेरे आर्मी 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 होने के बाद जब मैं खिमचन में गया तो मैं मैं बहुत ही खुश था सुसमाचार प्रचार करने के लिए।
After I got discharged from the army, we did the summer Sunday school camp, and we made a 25 different team, and we did the camp.
और आर्मी, मेरे आर्मी के होने के बाद मैंने संडे स्कूल किया और कुछ समर कैंप्स किए, ऐसे 25 ग्रुप्स डिवाइड करके।
I went as a lecturer at the conference in five different churches.
और पाँच ऐसे अलग अलग चर्चेस में मैं मैं एक लेक्चरर के प्रकार से गया।
His own Presbyterian church.
और उस वक्त मैं एक प्रेस्बिटेरियन चर्च में भी गया था।
So at the dormitory where the nursing students were staying at the Chungnam University,
जो चुंगनाम यूनिवर्सिटी के जो विद्यार्थी थे वो वहाँ रहते थे, तो उस वक्त वहाँ के जो शिक्षक थे वो बचाए गए।
every Saturday I went there and
तो हर शनिवार को मैं वहाँ जाकर बाइबल स्टडी करता था।
there was one uh, student named Kim Hye-kyung.
वहाँ पे एक विद्यार्थी था किम हेग्योन नाम का।
And she was daughter of the Presbyterian elder.
तो उस उस समय जो प्रेस्बिटेरियन चर्च का जो एल्डर थे वो उनकी बेटी थी।
Presbyterian Church and to the conference for one week.
तो उस समय मैं वहाँ पर एक हफ्ते के लिए कॉन्फ्रेंस के लिए गया।
And at the time, except for few elders, everyone in the church received forgiveness of their sins.
तो उस समय चर्च में सभी लोगों ने पापों की क्षमा को पाया, पर कुछ एल्डर्स को छोड़कर।
So on that fall, I could go to the, the conferences at four different churches, Moon Presbyterian Church, Gyeonggi Church, and Seongjin Church, and one more.
तो इस प्रकार से मैं पाँच चर्चेस में जा पाया। उसके बाद।
प्रेस्बिटेरियन चर्च में जाकर उस भाई के साथ फेलोशिप करता था। और जब मैं जब मैं उन्हें वचन को बताता था,
And they were surely seeing that they were really happy.
उस वक्त
Spirit was dying.
उस वक्त वो बचाए गए, वो बहुत ही खुश थे, पर उनका आत्मा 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 जीवित नहीं था।
Why is that? Why is that?
उस वक्त मैंने उनसे पूछा, क्यों इस प्रकार से है?
And we talk about the faith, but unsaved pastors, they require acts.
हम विश्वास के बारे में बात करते हैं, पर जो जो पास्टर्स लोग बचाए नहीं गए हैं,
Sisters,
जो बचाए नहीं गए हैं, वो कर्म वो कर्म देखना चाहते हैं बस।
1972, my wife gave birth to my precious daughter.
तो उस वक्त मेरे मेरे वाइफ ने मेरे लिए एक बहुत ही सुंदर बेटी को जन्म दिया।
Birthday for me. And uh, January 25th was her.
तो उसका पहला जन्मदिन जनवरी 25 तारीख को हुआ
And the next day, the January 26th, we moved to Daegu.
और 26 जनवरी को हम, हमने देग्यू में हम रहने चले गए।
In 1976, I started the missionary school.
और 1976 में मैंने मिशनरी स्कूल की शुरुआत की।
At that time at Daegu Gwanghwadong in our church, around 25 brothers and sisters.
और उस वक्त देग्यू में जब मैं रह रहा था तो उस वक्त करीब 25 भाई बहन मेरे चर्च में आते थे।
I know how to do the missionary school, so I went to my uncle-in-law, who is Dr. Lee Myung-bin, and is really famous.
तो उस वक्त मुझे पता नहीं था कि किस तरीके से चलाया जाता है मिशन स्कूल, तो उस वक्त मैं मेरे अंकल के पास गया जो बहुत ही मशहूर थे।
I asked him, do you want to do it together?
तो उस समय मैंने उनसे पूछा, क्या तुम्हें साथ में करना है क्या?
The elderly man said, oh, how did you think about this? This is so good.
तो उस समय उन्होंने बोला, तुम इस इस बारे में कैसे सोच सकते हो, ये बहुत ही अच्छा है।
He said, oh, I'm too old.
पर मुझे लगा कि वह मेरे साथ कोऑपरेट करेंगे, पर वो कहे मैं बहुत ही बूढ़ा हो चुका हूँ। उन्होंने कहा, अगर मैं दस साल छोटा होता तो मैं तुम्हारे साथ काम कर लेता, पर अब मैं बहुत ही बूढ़ा हो चुका हूँ।
Do the good work.
हाँ, तुम अच्छे से काम करो।
And he gave me all these books that they had.
और उस वक्त उसने सभी किताबों को दिया जो उन, उनके पास थे।
Started missionary school, so I just did not forget that God gave me heart again.
उस वक्त उस वक्त यह बहुत ही बोझ भरा था मिशन मिशन स्कूल चलाना पर। उस समय परमेश्वर ने मुझे मन दिया।
So 1976, with the five students, two boys, and two girls and three boys, we started missionary
सो उन्नीस सौ छिहत्तर में दो ती, तीन लड़के और दो लड़कियों के साथ हमने मिशन स्कूल की शुरुआत की।
Korea, who gathered the saved brothers and sisters and started Bible study.
और ये कोरिया में पहला स्कूल इस प्रकार का स्कूल था जो जो इकट्ठा होकर बाइबल स्टडी करता था। और अब ये साठ साल बीत चुके हैं जब मैं जब से मैंने ये शुरू किया था। उसके बाद दस विद्यार्थी, सौ विद्यार्थी
And they are all around this world and they preach gospel.
और इस वक्त वो इस पूरे दुनिया में फैले हुए जो सुसमाचार प्रचार कर रहे हैं इस वक्त। ऐसे कई सारे मिशनरीज हैं जो उधार पाए हुए मिशनरी लोग जाते हैं, वो सच में बदल जाता है।
There are a lot of missionaries who do a better work than me.
और ऐसे भी मिशनरी है जो बहुत ही अच्छे कर्म करते हैं मेरे आ, मेरे कंपैरिजन में।
Went to United States for first time.
그때 한국에
At the time, we couldn't make passport in Korea.
उस वक्त कोरिया में हम पासपोर्ट नहीं बना सकते थे।
Olympics in Korea.
और उस वक्त कोरिया में हमने ओलंपिक्स किया था।
The slogan for the Olympic it was Seoul to the world and world to the soul.
그때 세계 한국에 와서
So word to the soul, they came and we did the Olympics in Korea.
और उसमें सोल से सभी लोग आकर कोरिया में इस प्रकार से ओलंपिक्स किया था।
But the soul to the world, it couldn't be because nobody had, could have passport in Korea back then.
그 이듬해 봄에 대통령이
And the president next year, he decided to make passport.
और अगले साल जो प्रेसिडेंट थे उन्होंने ऐसा तय किया कि हम पासपोर्ट्स निकालेंगे।
So me and my wife, we made a passport and we went to the United States and they asked us
तो उस वक्त मैं और मेरे मैं और मेरे पत्नी ने हमारे पासपोर्ट्स बनाए और हम वीज़ा के लिए गए और उस वक्त हम हम यूनाइटेड स्टेट्स में गए।
For the first time, I went to LA in the United States and preached gospel.
और पहली बार मैं एलए में जाकर सुसमाचार को प्रचार प्रचार कर पाया।
Berlin, Germany, and preached gospel.
और उस वक्त मैं जर्मनी भी गया।
Many time has passed.
अभी बहुत समय बीत चुका है।
Almost every country in the World, our missionaries in, is in there and they are preaching gospel.
अभी पूरे दुनिया में सभी मिशनरी सुसमाचार को प्रचार कर रहे हैं।
Our mission preaches gospel, such an amazing work of God is happening.
जब भी हमारा मिशन सुसमाचार को प्रचार करता है तो सच में बहुत ही अद्भुत काम प्रकट होते हैं।
Yes, uh, brother Ihan Soy, he got captured as a captive and he almost died.
전화를
So, time to time, when I call him, he do amazing works.
그 나라가 가난한 나라 밥을
Their country is so poor that the people they cannot eat.
사람들 불러 자기가 밥을 먹여.
And he called all the people and he feed them.
뭐야?
I asked him, what do you eat? And he said, oh, I have a rice.
제가 뭐 돈을 많이 보내주지.
Yes, I cannot send him many monies.
उस समय जो एक ब्रदर थे वो वो बहुत ही गरीब थे और वो बहुत ही बीमार रहते थे। उस वक्त वो लोगों को बुलाकर खाना खिलाते थे। उस वक्त मैंने उनसे पूछा कि तुम क्या खाते हो, तुम किस तरीके से जीते हो?
Just keep giving him rice.
उन्होंने बोला मेरे पास चावल है।
People in the country is starving.
और उस वक्त उस उस देश में सभी लोग सभी लोग भूखे थे।
And I stayed.
거기 이제
And there were one missionary who is from the country that missionary Lee Han-soo is staying.
그 깜짝
Yes, when I talked about missionary Lee Han-soo, he was very shocked.
जब मैं मिशनरी लिहान सो के बारे में बात करूँ तो वो बहुत ही छोटे थे।
Like this, our Good News Mission is sending the missionaries to the whole world.
और इस प्रकार से जो गुड न्यूज़ मिशन है वो वो मिशनरीज को पूरे दुनिया में भेज रहे हैं, भेज रहा है।
People doesn't know about Good News Mission, but when they found out about the Good News Mission, then they are all surprised.
हालाँकि लोगों को पता नहीं गुड न्यूज़ मिशन के बारे में, पर जब वो, जब उन्हें ये पता चलता है तो वो बहुत ही आश्चर्यचकित होते हैं।
They are, they have a connection with us and they are working with us.
इन दिनों में कई कई सारे पास्टर्स लोग गुड न्यूज़ मिशन से जुड़े हुए और वो हमारे साथ काम करते हैं। पिछले बार हम, हमने, हम दूसरे देशों में भी गए और सुसमाचार को प्रचार किया।
Before we had a conference and so many people they gathered.
पिछले बार जिस तरह से हमने कॉन्फ्रेंस को किया, ऐसे कई सारे लोग इकट्ठा हो गए। मैं मैं, मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं सपना देख रहा हूँ।
100,000 people gathered and almost every one of them got saved.
वहाँ पर इतने इतने सारे लोग शामिल हो गए कि परमेश्वर ने सभी लोगों को बचाया।
To the, such a conference.
और उस वक्त से सभी पास्टर्स मुझे फ़ोन करे कि हाँ इस प्रकार से फिर से कॉन्फ्रेंस लीजिए पास्टर।
Is, is this real?
और कई बार मैं ऐसे मैं ऐसे सोचता हूँ कि क्या ये सच, क्या ये सच्चाई है?
The important thing?
핍박이
Yesterday he was persecuting Jesus.
कल कल जो शाऊल है वो यीशु मसीह को सता रहा था,
Believing in Jesus, he started to preach gospel.
पर विश्वास से यीशु, यीशु मसीह, यीशु मसीह में विश्वास करके उसने सुसमाचार को बचाना शुरू किया। उस, वो यीशु मसीह को मिला।
Saul, Saul, why do you persecute me?
हे शाऊल, तू क्यों मुझे सताता है?
Who are you?
हाँ प्रभु, तू कौन है?
I am Jesus.
मैं यीशु मसीह हूँ जिसे तू सताता है।
Saul was very shocked.
और उस वक्त जो शा-, जो शाऊल था वो बहुत ही आश्चर्यचकित हुआ। उसने बोला, हाँ हाँ, क्या तुम सच में यीशु हो?
Not know.
मुझे नहीं पता था।
And there will might be person who will show you.
और फिर वो दमिश्क में गया और उसने बदलाव को पाया।
And right after he opened his eye, immediately he went and he started to prove Jesus.
다 잡아가고
Oh, isn't that person?
저 사람 왜 저렇게 미쳤어?
Why is he doing this?
उस वक्त उसके आँखें खुलने के बाद उसने सुसमाचार को प्रचारना, प्रचार करना शुरू किया। वो बहुत ही निडरता से सुसमाचार, सुसमाचार को प्रचार करता था। ये बहुत ही अद्भुत है।
He went on and he started to preach gospel. At that time, Rome was the capital of the world.
로마가 시작한 바울과 로마의
When the Romans began, he, Apostle Paul, he wrote letter to the Romans.
난 로마에 있는 너희들께도 복음 전하겠다.
And he said, I want to preach gospel to the people at the Rome also.
उस वक्त शाऊल ने कहा कि मुझे सुसमाचार प्रचार करना है रोम में जाकर।
Later, he goes to the Rome.
और जब वो रोम में जाता है,
Rome at that time was the capital of the whole world.
पूरे दुनिया का कैपिटल उस वक्त रोम था।
After Paul went to Rome, the work of the gospel was really big.
जब, जब शाऊल रोम, रोम में गया,
Got persecuted and many people died.
복음은 식지 않고 여전히 힘있게
उस वक्त कई सारे लोग थे जो ताड़ना पाकर उन्होंने मसीह में ताड़ना पाई थी।
So our Good News Mission,
जो हमारा गुड न्यूज़ मिशन है,
many lackings and still we are weak.
अभी भी हम बहुत ही कमज़ोर हैं और अभी भी बहुत सारी कमतरताएँ हैं,
But we started to preach gospel.
पर हमने सुसमाचार को प्रचार करना शुरू किया
Hear our gospel and they started to get saved.
और लोग हमारे सुसमाचार को सुनकर वो बचाए जाते हैं।
So many pastors in the United States, they heard our gospel and they received salvation.
America में भी ऐसे कई, कई सारे पास्टर्स हैं जो सुसमाचार को सुनकर वो भी बचाए गए।
Church and they allow me to preach.
जब भी मैं वहाँ जाता हूँ तो वो अपने चर्च को खोलते हैं और मुझे सुसमाचार प्रचार करने के लिए मौका देते हैं।
And I preach gospel.
April, I will go to Dallas, United States, and to preach gospel.
अप्रैल में मैं डेलस डेलस में जाकर सुसमाचार को प्रचार करूँगा।
They allowed and opened the ways to preach gospel.
उस वक्त उन्होंने उन्होंने मुझे अलाउ किया कि मैं वहाँ पर जाके सुसमाचार को प्रचार कर सकूँ।
Brothers and missionaries to the abroad.
전 세계 어느 나라 가든지 복음에 열기리 참 놀라.
No matter which countries we go, they're really passionate about preaching gospel. It is so amazing.
특히 이제 기독교
हालाँकि कोई भी देश में हम क्यों ना जाए, पर जब हम वहाँ पर सुसमाचार प्रचार करते हैं तो ये बहुत ही अद्भुत है।
Many pastors, when we go, they gather and they hear the word and they are really happy.
हालाँकि कोई भी पास्टर क्यों ना जाए, वो इकट्ठा होकर सुसमाचार को सुनते हैं और वो बहुत ही खुश होते हैं।
At one moment, he used to persecute the Christians.
반드시 자기가 잡히고 자기 감옥 가고 이랬는데 자기
Now he got captured and he was going to jail.
자기가 자기 몸을 지키는 거 아니야 복음에 사는
He doesn't want to protect himself. He was only living for the gospel.
하나님 사도 바울의 방법
एक समय ऐसा था जब जब पॉल जो पॉल जो है वो लोगों को ताड़ना देता था,
Difficulties, but God was doing such an amazing work of gospel through Paul.
पर यीशु मसीह पॉल के द्वारा इस सुसमाचार के कामों को प्रकट कर रहा था।
현실이지만
It is true that we have a difficulties in our life.
ये सच ये सच है कि हमारे जीवन में कई सारी कठिनाइयाँ हैं,
It is so amazing still that Jesus is with us and we are marching towards to preach gospel.
पर उससे अद्भुत यह है कि यीशु मसीह हमारे साथ है और हम सुसमाचार को प्रचार करते हैं।
Mission for our mission is
이제 우리 가운데 선교사나 해외 가서 복음의 선교사도 가고
so missionaries they will go to abroad and preach gospel in different countries.
한국에 남아
जो मिशनरी है वो वो बाहर जाकर सुसमाचार को प्रचार करेंगे।
In Korea, on our own, we go to Sunday morning service.
집에 가서 집에 가서 쉬고 점심 먹고 낮잠 그러지 말고
Let us not just eat lunch and go home and rest.
이제 점심에 들고 길거리에 한 사람 나가면
Let us go straight and let us start to preach gospel.
तो आइए हम सिर्फ खाना खाकर अपने घर जाकर रेस्ट कर कर नहीं, बल्कि बाहर जाकर सुसमाचार को प्रचार करते हुए वक्त वक्त बिताए।
하고 막 어떡할 줄 모를 수 있는데
In the beginning, you will not know what to do.
शुरुआत में आपको नहीं पता होगा कि आपको क्या करना है,
역사가 일어납니다. 확실하게
But I surely believe amazing work of God happened to you.
पर मैं विश्वास करता हूँ कि सुसमाचार के काम आपके द्वारा प्रकट होंगे।
Our spirit.
김주원 자매가
Yes, I met Sister Kim Ju-won one day.
मैं सिस्टर किम जोन को एक दिन मिला।
I met Sister Kim Ju-won.
자매하고 나중에
किम जोन सिस्टर को मिलने से पहले
One sister came to me and said, "Oh, Pastor, there's a sister online. Can you meet her?"
एक बहन मेरे पास आई और उन्होंने मुझसे पूछा कि क्या तुम मुझसे मिल सकते हो क्या?
She ran business in Busan and she made a lot of money.
और उस वक्त जो sister Kim John Kim John थे, उन्होंने बहुत ही वो बिजनेस करके उन्होंने पैसे कमाए थे, पर वो अपने पति के साथ नहीं नहीं रह सकती थी।
Her daughter and she came out.
और वो उसने अपनी बे, बेटी को, वो अपनी बेटी के साथ रहती थी और उसके भाई और उसकी माँ उससे बिजनेस में मदद करते थे।
They came to her and said, to kick her brother and mother out.
एक दिन एक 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 व्यक्ति आया जो भविष्य बताता था। उस उसने वो सिस्टर से कहा कि तू अपने घर से अपनी माँ और अपने भाई को निकाल दे। उस वक्त उसने कहा कि मैं ऐसे कैसे कर सकती हूँ? तो उस वो भविष्य बताने वाले का सुनकर उसने अपने माँ और अपने भाई को घर से निकाल दिया। उसने कहा मुझे माफ़ कर दीजिए, पर आप यहाँ से जाइए, मैं नहीं बता सकती क्यों।
네가 나 있을 때 네가 도와달라고 왔는데 난 어떡하라고.
Yes, I was at your company and you asked my help, so that's why I came. What should I do?
아,
She kicked her brother and
और उस वक्त उस वो सिस्टर ने अपने भाई और अपनी माँ को घर से निकाल दिया। और उस, उसके पास बहुत ही सुंदर बेटी थी।
Tell her, told Sister Kim Juwan,
और उस वक्त वो भविष्य बताने वाले ने उस वो सिस्टर से कहा
daughter stays away from you is good.
कि अगर तुम्हारी बेटी तुमसे दूर रहेगी ये अच्छा है।
She put her daughter in her mother's house on Seoul, and she
और उस वक्त उसने अपनी बेटी को भी अपनी माँ के पास भेज दिया
was late at night.
और वो अकेले रहने लगी। देर रात को
Sister Kim Juwan,
सो कोई कोई उसे बुला रहा था, हे जुआन, तू खिड़की की ओर जा और खिड़की के सामने कुर्सी रख और उस पर खड़ी हो जा और कूद जा। और वो ऐसे घर में रहती थी जो चौंतीस फ्लोर पे था। और कूदने के बाद अगर तुम मर जाओगी तो सब खत्म हो गया। और वो आवाज़ वो आवाज़ बहुत ही बहुत ही अच्छा था कि उसे लगा कि वो सच में कूद जाए। वो कूदने ही वाली थी।
Five of the friends, they gathered
उसके पाँच दोस्त लोग इकट्ठा हुए थे
hiking tomorrow.
और उन्होंने प्रॉमिस किया था कि वो लोग कल हाइकिंग के लिए जाने वाले हैं।
Home and she prepared and she hiking.
उस समय वो वापस वापस घर आई, उसने प्रिपेयर किया।
One friend didn't show up.
전화 전화가 안 돼.
And they called her but couldn't reach her. And they went to their her house.
तो उस वक्त वो अपने एक फ्रेंड को बुलाना भूल गए, पर वो जब वो उस, उसके घर गए
Suicide in the restroom.
और उस समय रेस्ट रूम में पिछले रात को उस फ्रेंड ने सुसाइड किया।
And she was really bright and she did not have anything in lackings.
वो बहुत ही वो बहुत ही ब्राइट स्टूडेंट थी, वो उसके पास कोई कमतरता नहीं थी।
친구가 속 쏘리던 그 뛰어내려.
When Sister Kim Ju-won
और जब ये सिस्टर किम जोन ने देखा और जब वो कूदने ही वाली थी तो कूदने ही वाली थी तो उसने उसे याद आया कि हाँ उसकी जो दोस्त थी वो भी इसी प्रकार से उसने भी सुसाइड किया।
jumped and she remembered
उस वक्त उसने खिड़कियों को बंद कर दिया।
was not normal.
तो उस समय उसने सोचा कि हाँ उसकी दिमागी हालत अभी ठीक नहीं है, तो उस वो इंटरनेट पे सर्च करने लगी।
She was really close with Sister Kim Ju-won.
तो हमारे चर्च की एक बहन वो सिस्टर किम जोन से बहुत ही नज़दीकी थी।
Oh, what are you doing?
उस समय उसने उन्हें फ़ोन किया, हाँ तुम क्या कर रही हो?
For some mental doctor.
मैं कुछ मेंटल डॉक्टर्स को ढूंढ रही हूँ।
Sister, I need to tell you this.
तो उस वक्त उसने बोला कि हाँ मुझे तुम्हें ये बताना चाहिए कि प्लीज़ तुम मेरे पास्टर से मिलो एक बार।
Sure.
उस वक्त सिस्टर किम जोन ने कहा हाँ ठीक है, और क्या करना है मुझे?
Ride a KTX and come to Seoul Station, then I'll pick you up.
और उस उस वक्त उस, उन्होंने बोला कि तुम सॉल स्टेशन पर आओ। और उस वक्त सिस्टर किम जोन मुझे मिलने आए।
And I heard what she was saying. Evil spirit was dragging the sister to the death.
और उस वक्त मैंने सुना कि दुष्ट आत्मा ये सिस्टर को मरने के लिए उसको उसे मार्ग दिखा रहा था।
How she kicked her brother and her father out.
किस प्रकार से उसने डिवोर्स लिया, किस प्रकार से उसने अपनी माँ और अपने भाई को घर से निकाल दिया।
And it was what evil spirit did.
और यह था जो दुष्ट आत्मा ने अपने कामों को किया था।
Son of daughter.
वो अपनी बेटी के सामने मर सकती थी।
There's a mother or brother in the house, then she cannot commit suicide.
अगर घर में कोई माँ है या फिर भाई है तो वो सुसाइड नहीं कर सकती थी।
진짜 멸망으로 걸어가려고 괜하게 환하게.
When I heard the story, I could clearly see that the evil spirit was dragging this sister.
जब मैंने यह, उसकी यह कहानी को सुना तो उस समय मैं साफ तौर पे देख सकता था कि वो दुष्ट आत्मा के द्वारा चलाई जा रही थी।
I told her, oh, you need to believe in Jesus.
उस वक्त मैंने उनसे कहा कि तुमने यीशु मसीह पर विश्वास करना चाहिए। उस वक्त उस, उन्होंने कहा, अगली बार
Oh, we don't know when will you die.
हम, हमें नहीं पता कि कब तुम मरोगे।
That time I yelled at her.
उस समय मैंने उस पर चिल्लाया।
I yelled at her. So she believed in Jesus.
तो उस वक्त उसने यीशु मसीह पर विश्वास किया और उसने उद्धार को पाया।
And she was going back to Busan on the train.
जब वो बुसान वापस आ रही थी
Oh, now you ditched your God and you follow Jesus.
तो उस वक्त उसने सोचा, हाँ अभी तुमने मुझे छोड़ दिया, अभी तुम यीशु मसीह को, यीशु मसीह का पीछा कर रही हो
And your daughter will be in car accident. And she was so
और तुम्हारी बेटी एक कार एक्सीडेंट कार एक्सीडेंट से मिलेगी। वो इस प्रकार से सब सोच रही थी।
about it.
나는 십자가 못
And she thought, oh, Jesus who was crucified for my sin, he will not do that.
उस वक्त उसने सोचा, हाँ यीशु मसीह जो मेरे पापों के लिए क्रूस पर मारा गया वो इस प्रकार से नहीं करेगा।
Was burning all her talisman.
비싸.
And the talismans, she said, is really expensive. And they said you need to burn it on restroom. So she went to restroom and burned all things.
그러면서 이 자매가
And she started to change after receiving salvation.
उद्धार पाने के बाद सिस्टर किम जुओन वो बहुत ही बदल गई। वो सॉल में आई और वो सुसमाचार के कामों को कर रही थी और वो अपने बेटी के साथ रह रही है।
Work of the gospel, living with her daughter.
이야기 들어보면 내가 볼 때 분명히 악한 영이 멸망시키려고 지옥 보내고.
So when I heard hear her story, surely the evil spirit is trying to send her to the hell.
जब मैं उनकी कहानी को सुनता हूँ तो,
Believe in Jesus.
तो ये साफ तरीके से दिखता है कि,
Next time,
कि दुष्ट आत्मा उन्हें चलाया जा रहा है। जब मैंने उनसे कहा कि तुम यीशु मसीह पे विश्वास करो, तो उन्होंने कहा कि अगली बार।
I was really shocked.
उस समय बहुत ही आश्चर्यचकित हुआ कि ये लड़की इतने सारे समस्याओं में होकर भी ये कह रही है अगली बार।
Believed in Jesus. It's exactly same.
पर उस समय मैंने उस पर चिल्लाया। उस वक्त उसने सुसमाचार पर और यीशु पर विश्वास किया।
Satan will disturb you to the end.
शैतान तुम्हें हमेशा परेशान करेगा।
And he will do enormous works to drag you to hell.
वो इतने सारे का-, कर्म, कर्मों को करेगा कि तुम शैतान के पीछे जा सकती हो।
But the reason that we can't have prevail until now is
और अब तक हम क्यों अभी तक खड़े हैं?
are in Jesus.
क्योंकि हम यीशु मसीह में हैं
And God is with us.
और परमेश्वर हमारे साथ है।
So when we preach gospel with the faith,
जब हम विश्वास के द्वारा सुसमाचार को प्रचार करते हैं
God will amazingly open the ways in front of us.
तो हमारे सामने परमेश्वर मार्गों को खोलेगा।
Yes, people from our missionary I thought they were nothing.
जो हमारे मिशनरी स्कूल के लोग थे, मुझे लगा कि वो लोग कुछ भी नहीं है।
See the brothers go and they preach gospel.
जब मैं देखता हूँ कि वो भाई लोग सुसमाचार को प्रचार करते हैं,
And there are so many precious workers of God who makes me shameful.
ऐसे कई सारे अद्भुत सुसमाचार के सेवक है जो जिन्हें देखकर मैं खुद शर्मिंदा होता हूँ।
World to be on our hand. And before the service, all our elders we gathered.
Service के पहले हमारे जो एल्डर्स हैं, हम इकट्ठा हुए थे।
And elders, they said, oh, let's gather the silver, the elderly people, and preach gospel.
उस वक्त सभी एल्डर्स ने कहा कि
We went to the Silver University and preached gospel.
हम यूनिवर्सिटीज़ में जाकर सुसमाचार को प्रचार करेंगे।
It's really amazing. On this era, the destroyment is already near.
사탄은 우리를 멸, 많은 사람 멸망으로 끌어가려고 굉장히
And Satan is doing so many work to destroy so many people.
हालाँकि शैतान कई सारे कामों को कर रहा है कि वो हमें नष्ट कर सके।
하늘나라 인도하게 하려고 우리를 통해 일하려고
But on the other side, Jesus wants to save people from their sin and he wants to guide them to heaven and he's working through us.
जब हम दूसरे तरफ देखते हैं तो यीशु मसीह हमें बचाकर हमें स्वर्ग में लेकर जाना चाहता है और यीशु मसीह शैतान से ताकतवर है।
육을 따라가도록 만들고
And we just live our life and we just follow after our flesh.
हम, हम पर हम लोग हैं, हम बस हमारे सोच विचार को सुनकर हम हमारे शरीर को फॉलो करना चाहते हैं।
Jesus Christ.
복음을 위해 살면
If we truly live for the gospel,
अगर हम पूरी तरह से सुसमाचार के लिए जीते हैं,
yes, Jesus Christ will join.
천 가지 만 가지를
And you will be able to see that he will help you in many things.
उस समय हम खुद देख सकते हैं कि यीशु मसीह हमें किस प्रकार से हर चीज़ों में मदद करता है।
Quit.
जब मैं देखता हूँ कि सुस-, कई सारे सुसमाचार प्रचारक ने उन्होंने बंद कर दिया, उन्होंने सुसमाचार प्रचार करना बंद कर दिया,
There are many cases that they came back to see me.
और ऐसे कई सारे लोग हैं जो मुझे वापस से देखने के लिए आए।
So when we work for gospel, then the protection of God is will protect us.
जब हम सुसमाचार के लिए काम करते हैं तो परमेश्वर हमें प्रोटेक्ट करता है
Pour grace on every work, including your problems of children.
और हर एक, हर एक समस्याओं पर वो अपना अनुग्रह डालेगा।
It was first time for me to hear the oratorio from Handel by Gracias Choir.
तो ये पहली बार था जब मैंने ग्रेशियस स्क्वायर का इतना अद्भुत सॉन्ग गाने को सुना। मैं बहुत ही धन्यवादित था। उनका जो म्यूज़िक है वो बहुत ही अद्भुत था।
World's best choir.
यह सच है कि वो दुनिया के बेहतरीन कॉयर हैं।
일하든지 복음을 하든지 다 길을
It's no We do, God is opening ways for us to preach gospel.
हालाँकि हम हम खुद होकर कुछ नहीं कर सकते, पर परमेश्वर हमारे लिए मार्गों को खोलता है।
We do when we sing, when we preach gospel, God is helping with everything.
जब हम सुसमाचार को प्रचार करते हैं, जब हम गाने, गाना गाते हैं, जब हम कोई भी सुसमाचार के कामों को करते हैं, यीशु मसीह हमारे लिए मार्ग को खोलता है।
Satan, he's trying to drag us so we could stay in our flesh.
पर शैतान हमें लगातार हमें हमारे सोच, सोच विचारों के द्वारा खींचता है कि हम हम वही जगह पर रहे।
Preach gospel.
पर उस वक्त सुसमाचार प्रचार करते वक्त यीशु मसीह हमें प्रोटेक्ट करता है।
Really bad stomach, so I was so difficult.
तो एक बार मेरा पेट बहुत ही खराब था, तो मैं बहुत ही कठिनाई में था।
90s, I had a bad heart, so I suffered a lot.
1990 में मेरे पास बहुत ही कमज़ोर दिल था, तो मैंने उस उसके लिए भी बहुत ही कठिनाइयाँ झेली।
They introduced me really famous doctor in the United States.
उस वक्त यूनाइटेड स्टेट्स में मैं मैं एक डॉक्टर से मिला
From morning to evening. He is around like 80.
और वो डॉक्टर 80 के आसपास हैं।
He got retired and he just came come to his
특별한 환자 하나씩 말.
and he is checking a, a really special patient.
हालाँकि वो डॉक्टर रिटायर हो गए, फिर भी वो हॉस्पिटल में आकर पूरा दिन मेरे बॉडी को चेक किए।
Sorry, I cannot help you.
उस वक्त उन्होंने कहा मुझे माफ़ कर दो, पर मैं तुम्हें मदद नहीं कर सकता, कोई मार्ग ही नहीं है। उस वक्त मैंने उनसे कहा ठीक है, और मैं नीचे आ गया।
In Seongwu Pinefield, we did a retreat.
उस वक्त उन्नीस सौ निन्यानवे में हमने पाइन फ़िल्म में रिट्रीट किया
I lay down in my tent,
और जब मैं मेरे टेंथ में सो रहा था,
and I thought that I had walked back and forth four times from Seoul main headquarters to the Sunday school place. And at that time, my body was really, really bad.
उस वक्त मेरा जो शरीर था वो अच्छे कंडीशन में नहीं था
And I was thinking, can I live this year?
और मैं सोच रहा था कि क्या मैं इस साल जी सकता हूँ।
Yes, I went back and forth four times.
उस वक्त मैंने कहा कि मैं यहाँ से संडे स्कूल तक मैं चार बार गया।
I could not believe that I walked.
मैं विश्वास नहीं कर कर पा रहा था कि मैंने चार राउंड लगाया संडे स्कूल की तरफ।
Next morning, I woke up and I started to jog.
अगली सुबह मैं जल्दी उठा और मैं जॉगिंग करने लगा। उस समय मैं देजंग में रहता था
Church is really close with the Seodaejeon Women's High School.
और हमारा church Daejeon women's high school के बहुत ही नज़दीक है।
Seodaejeon Women High School, they have a good forest, And they have a field, so it's really good for me to jog.
और वहाँ पर उनके पास एक बहुत ही अच्छा अच्छी जगह है जहाँ पर लोग जॉगिंग करते हैं।
Beginning when I ran, I couldn't do anymore.
तो वहाँ पर मैं जाता था, पर थोड़ी देर बाद मैं मैं नहीं कर पाया उस चीज़ को भी। पर जब तक मैंने किया वो बहुत ही अच्छा था मेरे लिए।
So even though I went to abroad, I got the sneakers and I started to jog
हालाँकि मैं जब भी दूसरे देश में जाता था या कहीं बाहर जाता था, फिर भी मैं मेरे स्नीकर्स को लेकर जॉग करता था।
around the palace. And I became so much better with the grace.
और अनुग्रह के द्वारा मैं बहुत ही बेहतरीन बन गया।
Told me to not jog.
उस वक्त भाई लोगों ने कहा कि तुम जॉगिंग मत कीजिए,
People, they have their joint.
क्योंकि लोगों के शरीर में जॉइंट होते हैं।
You need to be uh, cautious with your joint. And if your joints get hurt, you will not be able to walk. So from then on, I started to swim.
और उस वक्त से मैं, मैं मैंने सुना कि अगर हमारे जॉइंट्स जॉइंट्स उस वक्त कई सारे लोगों ने कहा कि तुम मत भागो, इस इसलिए मैंने स्विमिंग करना भी शुरू कर दिया।
God was making my health so much better.
पर उस वक्त यही सभी चीज़ें करते हुए परमेश्वर मेरे सेहत को बहुत ही मजबूत बना रहा था।
So when I go to other countries, I don't have an exact time to eat or sleep. So whenever they eat, whenever they say go to sleep, I go to sleep.
जब मैं जब मैं दूसरे देशों में जाता हूँ तो उस वक्त उस वक्त मेरा सोने का टाइम, मेरा खाने का टाइम अलग होता था।
So until now, I have been doing this.
तो अब अब तक मैंने यही किया है।
Healthy and I'm so
और इस वक्त मैं बहुत ही धन्यवादित हूँ और मैं बहुत ही सेहतमंद हूँ।
yes, I became old and my hair is white.
हाँ, मैं बूढ़ा हो गया हूँ, मेरे बाल सफ़ेद हो गए हैं,
Like an old man.
मैं एक बूढ़े व्यक्ति के तरह दिखता हूँ, पर मैं सुसमाचार प्रचार कर सकता हूँ, इसलिए मैं परमेश्वर के सामने बहुत ही धन्यवादित हूँ।
Gospel until I die.
हाँ, मैं मरने तक सुसमाचार को विचार करूँगा।
Then God will surely
अगर मैं सुसमाचार को विचार करूँगा तो परमेश्वर सटीक रीति से मुझे मदद करेगा।
everywhere and I preach God.
तो मैं हर जगह जाकर सुसमाचार को प्रचार करता हूँ।
제가 제 아버지는 일흔한 살 돌아가셨어요.
So my father passed away when he was 71 years old.
मेरे पिता गुजर गए जब मैं इकहत्तर साल का था।
Lived such a difficult life. So when I see the picture of him, he was so much older than me.
उन्होंने बहुत ही समस्या से भरा हुआ जीवन जिया।
God gave me health. So during my life living for the gospel,
मेरे जीवन में सुसमाचार के लिए सुसमाचार के लिए जीते हुए परमेश्वर ने मुझे हर एक चीज़ों में मदद की।
so our churches, brother, sister, even though you.
You are old or young or even though you're woman or male.
हमारे चर्च के भाई बहन, हालाँकि आप बूढ़े हो या फिर जवान हो या फिर तुम सिस्टर हो या ब्रदर हो या छोटे बच्चे हो,
Lay down, down in your room with the witness flyer, try to go out street and preach gospel.
그래 할 때 여러분 제일 건강하고
So when you do that, you'll be most healthy.
जब तुम सुसमाचार को प्रचार करोगे तो तुम लोग, तुम तो आप लोग सच में एक बेहतरीन सुसमाचार प्रचारक हो।
And I believe God will protect you.
मैं विश्वास करता हूँ कि परमेश्वर तुम्हारे सेहत को हमेशा प्रोटेक्ट करेंगे।
I'm really healthy because I preach gospel.
मैं इतना सेहतमंद हूँ क्योंकि मैं सुसमाचार को प्रचार करता हूँ।
It's for your entire life. I hope you to live for gospel.
आपके पूरे पूरे जीवन में मैं विश्वास करता हूँ कि आप सुसमाचार को प्रचार करोगे।
한 번이라도 내 말해.
Even once in a day, please come out from your room and go to street and try to preach gospel.
दिन में एक बार भी तुम बाहर निकलो और सुसमाचार को प्रचार करो
Younger and you will be much healthier.
और उसमें तुम तुम बहुत ही सेहतमंद रहोगे।
In the beginning, I suffered a lot because I had a bad stomach.
शुरुआत में मैंने बहुत ही तकलीफ उठाई क्योंकि मेरे पास बहुत ही, मेरा जो पेट है वो हमेशा बीमार रह, मैं बीमार रहता था।
1999, I had a bad heart. I
उन्नीस सौ उन्नीस सौ निन्यानवे में मेरा मेरा दिल ठीक नहीं था
eyes and I was really painful.
और मैं बहुत ही दर्द दर्दनाक जीवन जी रहा था उस वक्त।
Apostle Paul, he preached gospel. There were a lot of persecution.
उस वक्त जब प्रेरितों ने सुसमाचार को प्रचार किया
Everything when he preached gospel.
तो ऐसी बहुत सारी ताड़नाएँ हुए, पर यीशु मसीह ने उस वक्त उसे प्रोटेक्ट किया।
With the gospel.
핍박이 많긴 했지만
There were
जब वो सुसमाचार को प्रचार करता तो
but also God's hand was with him.
हालाँकि ताड़नाएँ थी उसके साथ, पर उस वक्त यीशु मसीह का हाथ भी उसके साथ था।
Brothers and sisters,
늘 복음을 위해서
I hope you to live for gospel like Pastor.
मैं आशा करता हूँ कि आप पास्टर ओक्सुपाक के तरह सुसमाचार के लिए जियोगे।
So I wake up 4 in the morning and,
मैं सुबह चार बजे उठकर चर्च में आता हूँ
and 10 p.m. I go back to my house.
और दस बजे मैं वापस मेरे घर जाता हूँ।
It is really beneficial for me.
ये बहुत ही बेनिफिट देने वाला है मुझे।
Cost any money for the rice in my home.
मेरे घर पे चावल के लिए कोई पैसे नहीं लगते
Church, so I eat at the church.
क्योंकि मैं चर्च में काम करता हूँ तो मैं चर्च में खाना खाता हूँ।
And I
सुबह मैं आता हूँ, खाता हूँ।
today morning I came a little bit late.
आज मैं थोड़ा लेट हो गया।
And sister, she has Uh, she has kept my rice
और उस वक्त वो बहन ने मेरे लिए राइस रखा था।
in church.
और उस वक्त मैं चर्च में
In our house, the rice is.
Church में तीन तीन बार खाना खाता हूँ।
So while I was working for the gospel,
तो जब मैं सुसमाचार के लिए काम कर रहा हूँ,
God is helping me with so many things.
परमेश्वर मुझे कई सारी चीज़ों के लिए मदद कर रहा है।
Gangnam Church.
गंगनाम चर्च में भाई और बहनों,
Anybody has a bad, bad joints? Anybody has a bad
क्या आपका,
has a bad anything? Before that, let us live for
हालाँकि कोई भी समस्या क्यों ना हो, पर उसके पहले हमने सुसमाचार के लिए जीना ज़रूरी है।
let us live for gospel.
आइए हम सुसमाचार के लिए जिएँगे।
Sister Sonar soon she passed away.
एक सिस्टर सोन और सुन वो गुजर गए।
Came back from the trip and I did not know she even passed away.
और मैं ट्रिप से जब आया तो मुझे ये भी नहीं पता था कि सिस्टर सोन और सुन गुजर गए।
She is 100 years old.
वो सौ साल के तकरीबन थे। ये
For, for her whole life she was living for the Lord and it was
उन, उनके पूरे जीवन में वो सुसमाचार के लिए जिए बस।
Pastor Park Hee-jin, he got tuberculosis and he almost died.
듣고 살아서 귀한 일꾼이
And he heard gospel from the sister and he became great workers of God.
उस वक्त पास्टर हेजिन जो जो एक बीमारी से मरने वाले थे, पर उस वक्त उन्होंने सुसमाचार को सुना वो सिस्टर के द्वारा और उन्होंने सुसमाचार को सुसमाचार के द्वारा उद्धार को पाया।
So when we say, oh, next time, next time,
जब हम कहते हैं अगले बार अगले बार जब हम इसे डिले करते हैं,
let's have a book in our bag. Let's have a book in, my, in our bag so we could give it to people.
좋아하는 사람이
And there will be people who likes it.
싫어하는 사람
And there will be people who hates it. And it will be like that.
सुसमाचार प्रचार करते हैं, कई सारे लोग रहेंगे जो पसंद करेंगे, जो एक्सेप्ट करेंगे, पर कई सारे लोग होंगे जो पसंद नहीं करेंगे। पर जब हम, जब भी हम सुसमाचार को प्रचार करते हैं,
See me playing balls, they get shocked.
हमेशा परमेश्वर हमें सेहतमंद रखता है। जब मैं फुटबॉल खेलता हूँ,
80 years old.
जब लोग मुझे देखते हैं वो बहुत ही आश्चर्यचकित होते हैं।
Age, nobody can do like me.
जो मेरे दोस्त हैं मेरे मेरे उम्र के, वो इस प्रकार से बिल्कुल नहीं कर सकते।
The Lord.
तो आए सुसमाचार के लिए जीते हैं हम।
Shed the blood for us.
परमेश्वर ने, यीशु मसीह ने हमारे लिए लहू को बहाया।
The hymns that the Choir sang today morning. It was so amazing.
जो जो गाना आज क्राइस्ट स्क्वायर ने गाया वो बहुत ही अद्भुत था।
Practice so much.
जिस प्रकार से उन्होंने प्रैक्टिस को किया और उन्होंने इतने सुंदर तरीके से गाया, किसी को नहीं पता है कि क्या होने वाला है।
When they sang for the gospel, they became
जब उन्होंने सुसमाचार के लिए गाया तो वो दुनिया के बेहतरीन क्वायर बने।
no matter what you do when you walk,
हालाँकि आप हालाँकि आप कुछ भी करें, तुम काम, आप काम पर जाते हैं या फिर आप काम कर रहे हो, पर आपके दिमाग में, आपके माइंड में हमेशा बाइबल होना चाहिए।
work. Let us live long.
आइए हम ज़्यादा दिन तक जिएँगे।
Oh, that elder was 132 years.
हाँ, वो एल्डर एक सौ तैंतीस साल का साल का था। हाँ, वो बहुत ही काम करता था और हमारे इस मिशन में वो बहुत ही बहुत ही लंबे जिए।
Longest in our mission. Person who lived until 132 years old from our mission.
तो आइए हम हम
Live until 131.
मैं मैं 131 ईयर तक जीऊँगा।
Aside,
आइए हम सब कुछ साइड में रखकर
live for gospel.
आइए हम सुसमाचार के लिए जिए।
So after Paul met Jesus in Damascus,
जब जब पॉल यीशु मसीह को दमिश्क में मिला,
live for the gospel.
बस वो उस वक्त से वो सुसमाचार के लिए जीने लगा।
He could go to many countries and he could save.
वो कई सारे देशों में जाकर कई सारे देशों में जाकर सभी लोगों के आत्माओं को बचाने लगा।
Let us live for gospel.
आइए हम सुसमाचार के लिए जीते हैं।
Do it for one year, you will feel young.
जब तुम इस एक साल के लिए करोगे तो तुम महसूस करोगे कि आप बहुत ही यंग हो।
Go away. Does anybody sick?
कोई बीमार है?
Even though you're sick, stood up and preach gospel.
हालाँकि आप बीमार हो, आप खड़े होकर सुसमाचार को प्रचार किए कीजिए। क्या कोई भी गरीब है? सुसमाचार के लिए जियो।
Live for gospel, then
अगर तुम सुसमाचार के लिए जियोगे तो परमेश्वर तुम्हें हर चीजों के लिए मदद करेगा
people around you will start to get saved.
और लोग जो तुम्हारे आजू बाजू है वो बचाए जाएँगे।
I hope all of us to become people who work for the gospel.
और मैं आशा करता हूँ कि हम हम ऐसे व्यक्ति बने जो सुसमाचार के लिए प्रचार करें। आप आप अपने हाथ उठाइए जो सुसमाचार के लिए जिएँगे।
Why didn't you raise your hand?
क्यों आपने अपना हाथ नहीं उठाया?
Down.
ठीक है, नीचे कीजिए।
Like this.
आइए हम इस प्रकार से जिएँगे।
Let us be crazy for gospel.
आइए हम सुसमाचार के लिए जिए
And let us receive all the blessings that God gives to us.
और हम और हमें सभी अनुग्रह को प्राप्त करना जो परमेश्वर हमें देगा।
And I hope we do glorify Jesus Christ.
मैं आशा करता हूँ कि आप यीशु मसीह को ग्लोरीफाई करोगे
I believe God will bless all of us.
और मैं सच में विश्वास करता हूँ कि परमेश्वर हम सभी को अनुग्रह देगा।